हमने डिसाइड किया है कि अब रेगुलर क्लास होगी, तो जो भी हो एक मॉर्निंग और एक इवनिंग करके फटाफट से हम ख़त्म करेंगे। हमारा सिलेबस इसी महीने ख़त्म करने का पूरा का पूरा टारगेट रहेगा। दिस मंथ पंद्रह दिन बचे हैं हमारे पास और फिफ्टीन डेज में रेगुलर क्लास लेके हम ख़त्म कर लेंगे सिलेबस। उसके बाद रिवीजन टेस्ट जो वट एवर बोलो आप। तो चलिए <clears throat> आपके सामने एक क्वेश्चन है आईपी का। हमने आईपी में एक बार फटाफट से रिकॉल कर दूं आपको। सर इनवॉइस प्राइस में नथिंग, बिल्कुल जैसे कॉस्ट प्राइस था वही है, बस इसके अंदर कुछ एक पॉइंट पे जैसे कि opening stock, closing stock, goods return और गुड्स सेंट, इनके ऊपर निकाला जाएगा लोडिंग। लोडिंग क्या है sir? Loading that is a profit. Profit को निकाल के उसके अपोजिट साइड रख देंगे जिससे कि हमारा सब चीजें कॉस्ट पे हो जाए, ठीक है। दूसरा हम क्या करते हैं, आईपी प्राइस। आईपी प्राइस क्या होता है? सेलिंग प्राइस, ठीक है। चलिए आइए क्वेश्चंस को देखते हैं। <clears throat> क्या कहता है यहाँ पे क्वेश्चन में। क्वेश्चन में कहता है X company has a branch in Delhi, ठीक है, गुड्स इनवॉइस हेड ऑफिस। अब यहाँ पे ये कुछ ऐसा परसेंटेज दे रखा है, ये परसेंटेज पता है क्या है? Thirty three point three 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 percent है इसका मतलब। परसेंटेज को देखिएगा। और लास्ट क्लास में मैंने टेबल भी लिखवाया था कि अगर कॉस्ट पे थर्टी थ्री हो तो सेल्स पे कितना बन जाता है? पच्चीस। आप चेक करेंगे तो सेल्स पे कितना बन जाता है? पच्चीस परसेंट बन जाता है, ठीक है। सर यहाँ पे दे रखा है आपको opening stock, debtor, opening balance में सबसे पहले क्या गिवन है आपको? दैट इज डेटर गिवन है, तो हम यहां लिख लेते हैं टेन थाउजेंड। डेटर के बाद क्या है? पेटी कैश, बताइए कितना है पेटी कैश। फर्नीचर बताइए दो हजार। इसके बाद स्टॉक आईपी, इसका मतलब ये स्टॉक आईपी पे है यानी सेलिंग प्राइस पे है, कितना है दो हजार। और बस cash sent by head office petty cash, तो जो भी हेड ऑफिस पेटी कैश के लिए खर्चा देगा यहां पे आ जाएगा पेटी कैश। अमाउंट क्या है पेटी कैश का? अमाउंट है सर, नहीं पेटी कैश के लिए नहीं है ये, एक्सपेंस का दो हजार है ना, दो हजार इधर आ गया। इसके बाद ब्रांच एक्सपेंस एंड लॉसेस कुछ दे रखे हैं, फ्रेट, और सर किसने दिए हैं सारे खर्चे? कुछ भी नहीं बताया, तो हम मान लेंगे हेड ऑफिस ने दिया होगा, और या फिर लास्ट में पता चल जाएगा क्या क्या खर्चे हैं सर। फ्रेट है।
कितने का है? 5600। इसके बाद क्या है? बैड डेट्स। बैड डेट्स तो यहाँ नहीं आता, बैड डेट्स कहाँ जाता है? डेटर अकाउंट। तो हमें एक डेटर अकाउंट बना लेना चाहिए। दैट इज मैं एक यहाँ एकदम स्मॉल सा डेटर अकाउंट बना लेता हूँ, ठीक है। 8000 है, अभी कर देते हैं 8000 रुपये, ठीक है। विजुअल है, एक हम डेटर बना लेते हैं। सर डेटर क्यों बनाना होता है? क्लोजिंग बैलेंस चाहिए, रेमिटेंस चाहिए, इसलिए सिर्फ, ठीक है। आपने कहा सर ये 8000 है, आ जाइए। हमने फ्रेट कर लिया, बैड डेट्स इधर आ जाएगा बाय साइड में, बाय बैड डेट्स। कितने रुपए का बैड डेट्स है सर? 50 का। इसके बाद डेप्रीशिएशन ऑन फर्नीचर, तो फर्नीचर सर कितने का है हमारा? 2000 का। और जब डेप्रीशिएशन लग जाएगा तो हमारे पास क्लोजिंग बच जाएगा। कितने का डेप्रीशिएशन है फर्नीचर पे? 80 रुपए। तो हमारे पास था 2000, 80 रुपए इस पे लग गया डेप्रीशिएशन, तो फर्नीचर बचेगा 1920 रुपए। इसके बाद आगे चलते हैं। इसके बाद कहता है पेटी एक्सपेंस, जितना पेटी, आ, पेटी एक्सपेंस, अब इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा, हम पेटी एक्सपेंस को कर लेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा ये लगा दिया, ठीक है, अभी देखेंगे। सेल्स कहता है कैश सेल्स कितने का? 50,000, दैट इज 50,000 यहाँ आ गया। अब इसके बाद क्रेडिट सेल्स कहाँ जाता है बताओ? डेटर में, टू क्रेडिट सेल्स कितने हैं? 36,000, और यहाँ टू बैलेंस बीडी भी डाल देते हैं क्योंकि हमें पता था, दैट इज बैलेंस बीडी आपने बताया था 10,000। गुड्स रिटर्न बाय डेटर, अब डेटर ने रिटर्न किया है तो सेल्स रिटर्न है जो कि यहां आएगा, सेल्स रिटर्न कितने रुपए का? 800। गुड्स रिटर्न बाय ब्रांच, तो ब्रांच का रिटर्न तो इधर आ जाएगा, कितने का? 2000। कैश रिसीव फ्रॉम डेटर, तो बाय साइड में आ जाएगा कैश 20,000, और रेमिटेंस में भी आ जाएगा कैश रिसीव।
ठीक है। Stock at the end IP, तो यहाँ पे स्टॉक भी आ गया, दैट इज 7800। देखो अब डेटर हमें निकालना पड़ेगा, पेटी कैश हमें निकालना पड़ेगा, नहीं पता, ये दोनों तो पता है, है ना। तो डेटर निकालने के लिए हमारे पास डेटर से निकल जाएगा 46,000। भाई पेपर में ना 20-20 नंबर के सवाल जो आएंगे ना आपके, देख लो कितना टाइम लगना है, कुछ टाइम नहीं लगना। और जिन्होंने पे-, नहीं पढ़ाई करी हुई ना, उनको तो लगेगा पता नहीं क्या आ गया पेपर में। पच्चीस एक सौ पचास बाय बैलेंस पच्चीस एक सौ पचास, तो डेटर पच्चीस एक सौ पचास। <clears throat> अब पेटी कैश की हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा। देखो पेटी कैश जो होता है ना हमारा एसेट्स होता है। पेटी कैश होता क्या है पेटी कैश, वो भी देख लेते हैं पहले। जैसे मान लेते हैं एक बिजनेस है that is P Q R limited, ठीक है, एक कंपनी है मान लो, और इस कंपनी के अंदर डेली के बड़े सारे खर्चे होते हैं। दैट इज क्या-क्या खर्चे हो सकते हैं जो कि रेगुलर बेसिस पे होते हैं, जैसे चाय का, जैसे स्नैक्स का, जैसे छोटे-मोटे फूड का, जैसे वर्कर वगैरह को दिया जाता है। तो ये सारे ना खर्चे डेली होते हैं। जैसे कोई क्लाइंट आ गया तो उसके लिए चाय, कोई कस्टमर आ गया हमारे दुकान में तो उसके लिए थोड़े बहुत स्नैक्स, चिप्स, बिस्किट या लंच का अरेंज कर देना क्लाइंट के लिए। तो ऑनर ना हमेशा, जो ऑनर होता है दुकान का या मैनेजर कह लो, वो नहीं लेके आएगा चाय। अगर मेरी दुकान में कोई कस्टमर आया है तो मैं बोलूँगा कि भाई साहब बैठो, मैं भी चाय बना के लाता हूँ, तो वो तो थोड़ा सा अच्छा फील नहीं करेगा, वो कहेगा नहीं सर, नहीं सर, रहने दो, रहने दो। इसके बाद देखा जाए तो फॉर एग्जाम, इसके बाद देखा जाए तो जो ये ऑनर है ये अपने पास इन सभी काम के लिए एक व्यक्ति को रखता है, उसको आप पियोन बोल लो, है ना।
पियोन या ऑफिस बॉय भी बोलते हैं, जो कि क्या करेगा, इन सभी कामों को करेगा। अब बेचारे ऑफिस बॉय की तनख्वाह की बात करें तो इसकी सैलरी इतनी नहीं होती कि ये अपने जेब से खर्च करे और बाद में मेरे से ले ले। इसकी सैलरी ही मान लेते हैं कि आठ हजार रुपए है और हमारा रोज का खर्चा चाय बिस्किट में मान के चलो तीन से चार हजार होता है। तो अब मैं ऑफिस बॉय को कहूँ कि भाई तुम एक काम करो खर्च कर दो, महीने के एंड में मैं तुम्हें दे दूंगा, तो ऑफिस बॉय बोलेगा सर चार पांच हजार तो आपका डेली का खर्चा है, मेरी सैलरी आठ हजार है, तो जो सैलरी मिलती है वो तो मैं घर लेके जाता हूँ, घर दे के राशन वाशन वाले को खत्म, हमारे पास तो कुछ बचता ही नहीं, बस बस का किराया लेके हम ऑफिस आ जाते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में इसके पास पैसा है नहीं। अब दूसरा कंडीशन ये है कि जो ये ऑनर है, ऑनर अब जैसे भी कोई गेस्ट आया, अब कोई चाय बनाना है तो ऑफिस बॉय ऑनर के पास जाए, बोले लाओ दूध के पैसे चाय बनाने, या फिर बोले लाओ आप बिस्किट के पैसे बिस्किट लेके आने, या फिर बोले लाओ मुझे लंच के पैसे। तो फिर जो यहाँ पे क्लाइंट होता है ना, वो कहीं ना कहीं ऐसा फील करता है वहां पे कि यार कैसी कंपनी है, इसके पास सारी मैनेजमेंट ठीक से नहीं चल रही, ठीक है। तो उससे बचने के लिए ये क्या करता है, एडवांस पैसा इसको दे देता है, बोलता है ले भाई दस हजार या बीस हजार रुपए ले ले, एक काम कर, ठीक है, एक काम कर बीस हजार रुपए ले ले, एडवांस में दे दिया बीस हजार। क्यों दिया इसको, तुम डेली इसी से खर्चा करते रहना, क्या करते रहना, टी और जो भी आपका स्नैक्स वगैरह है या फिर जो भी आपका फूड वगैरह जो भी ला रहे हो उसका खर्चा करते रहना, और मुझे डेली बेसिस पे एक रजिस्टर पे मेंटेन करके मुझे ला के दिखा देना। अब बीस हजार दिया, अब इस बेचारे पियोन ने क्या करा, रजिस्टर मेंटेन किया, मान लेते हैं आज तारीख कितनी है, सत्रह, कितनी है, सोलह, सोलह तारीख, सोलह तारीख का इसने मेंटेनेंस किया और टी वगैरह सब चीज पे खर्चा बताया, सर चार हजार खर्चे हो गए और आपके बचे हुए कितने हैं अभी भी, सोलह हजार बचे हुए हैं। तो जो मैं ये पैसा उसको बीस हजार एडवांस में दे रहा हूं, और किसके लिए दे रहा हूं, मैं छोटे मोटे खर्चे के लिए दे रहा हूं, तो छोटे मोटे खर्चे को ना नाम दिया जाता है पेटी एक्सपेंस अकाउंट्स में। अगर छोटे मोटे खर्चे को एक तो मिसलेनियस एक्सपेंस भी बोलते हैं और एक जनरल एक्सपेंस भी बोलते हैं, एक पेटी एक्सपेंस भी बोलते हैं। तो पेटी एक्सपेंस मतलब खर्चा तो है, लेकिन पेटी एक्सपेंस हम जो इसने चार हजार किया है दैट इज नॉट, ये पेटी एक्सपेंस नहीं है, ये तो एक्सपेंस हो गया। जो खर्चा नहीं हुआ लेकिन खर्चे के लिए पैसा दिया गया वो पेटी एक्सपेंस है। अब मान लो ये एक महीने तक कोई ना तो मैंने किसी को चाय पिलाया ना तो कुछ करा, कुछ भी नहीं करा, तो ये बीस हजार रुपए मैं वापस ले लूंगा, ला भाई खर्चा ही नहीं हुआ तो। तो पेटी एक्सपेंस बिजनेस के लिए क्या है, एसेट्स, यानी एडवांस में खर्चा कर देना होता है एक तरीके से। तो पेटी एक्सपेंस एसेट्स है, तो एसेट्स कहाँ आ जाता है हमारा पेटी एक्सपेंस का, अगर एसेट्स है तो यहाँ टू बैलेंस बीडी में आ जाएगा। सपोज करो मैंने स्टार्टिंग में दे रखा है इसको बीस हजार, अब दिन भर में इसने बहुत सारे खर्चे किए और फिर मैंने बोला चले यार पाँच हजार और ले लें। तो आपको एसेट्स का नेचर पता है, ये डेबिट इधर होता है और इधर क्या होता है क्रेडिट, और डेबिट से क्या होता है एसेट्स प्लस होता है और क्रेडिट से क्या होता है माइनस। अगर मैं इसे और इसका पेटी एक्सपेंस कैसे बढ़ेगा, मैं पैसा देता जाऊँगा देता जाऊँगा, इसका एक्सपेंस क्या होता जाएगा। तो मैंने बोला चल यार बीस दिया था, एक काम कर पाँच हजार पड़े हुए और ले ले तू। तो फिर मैंने बोलूँगा भैया कैश और मिल गया, स्टार्टिंग में तो था ही, पाँच हजार कैश मिल गया। इसके बाद इसने सत्रह हजार मान लो खर्च दिए, तो पेटी एक्सपेंस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो सत्रह हजार खर्च कर दिए तो बाय एक्सपेंस। तो अगर मैं पूछूँ कि भैया इसके पास बचे कितने, तो सिंपल सा आप अकाउंट्स के फॉर्म में भी कर सकते हो और जर्नल कैलकुलेशन से भी निकाल सकते हो कि भैया मेरे पे पच्चीस थे और जिसमें से सत्रह खर्च कर दिए तो बचे कितने, आठ हजार बच गए। और अकाउंट के फॉर्म में क्या होता है, बीस और पांच पच्चीस और बच गए कितने, आठ। ये क्या हो गया, बाय बैलेंस सीडी। जो हमारा debtors system है, debtors system के अंदर हम क्या करते हैं, ओपनिंग बैलेंस तो लिख लिया, क्लोजिंग बैलेंस लिख लिया, और जो हेड ऑफिस ने जो भेजा पैसा वो लिख लिया। तो इसका मतलब खर्चा ऑटोमेटिक रिफ्लेक्ट हो जाता है। अगर मैं एक अकाउंट में ये तीन चीजें दिखा दूँ और फिर बैलेंसिंग करूँ तो ऑटोमेटिक खर्चा आ गया ना, ठीक है। तो अब अगर हमें ये सारी चीजें पता है तो हम यहाँ से क्लोजिंग भी निकाल सकते हैं, एक्सपेंस भी निकाल सकते हैं। इसको नहीं दिखाते हम, इसको ऑटोमेटिक रिफ्लेक्ट हो जाता है वहाँ पे। तो इस वाले क्वेश्चंस में देखोगे तो आपको ओपनिंग बैलेंस पता है, आपने कितना पैसा आपको मिला है वो भी पता है, और आपने कितने खर्चे हैं, पेटी एक्सपेंस कितना कर दिया है वो भी पता है इस सवाल में। अब क्लोजिंग बैलेंस नहीं पता चल रहा, तो आप सिंपल पता कर सकते हो भैया शुरू में मेरे पास थे कितने, एक हजार, तुमने भेज दिए दो हजार, तीन हजार हो गए, और मैंने खर्च दिए कितने, पंद्रह सौ, तो मेरे पास बचा कितना होगा, पंद्रह सौ। तो या तो आप अकाउंट फॉर्मेट में करो जैसे कि मैंने बनाया यहाँ पे अकाउंट, या तो आप किस फॉर्मेट में कर लो, इसी अकाउंट को मैं टू बी कंटिन्यू कर देता हूँ कि भैया वहाँ से शुरू में थे कितने, हजार, भेजे कितने थे दो हजार, खर्च कितने दिए थे पंद्रह सौ। तो आप देखोगे कि यहाँ पे ये टोटल, क्योंकि आगे अकाउंट्स की जरूरत पड़ेगी, कई बार एग्जामिनर स्पेशली बोलता है also prepare petty cash expense account, तब तो आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा, है ना। तो कितने हो गए पंद्रह सौ। अब ये पंद्रह सौ कहाँ यूज हो जाएगा सर, बैलेंस में, क्लोजिंग में, पेटी एक्सपेंस कितने हो गए पंद्रह सौ। एक तो ये हो गया, हमने पेटी एक्सपेंस भी कर दिया डन। अब आगे डेटर, डेटर भी कर दिया डन, चारों चीजें हो गई। अब आगे देखते हैं goods invoice by head office during the year. अब जितना सामान गुड्स सेंड किया हेड ऑफिस ने तो टू आ जाएगा।
कितने का किया goods invoice by head office ने कितना भेजा, तो ये सभी के सभी किस पे हैं, आईपी, और ये भी स्टॉक किस पे है, आईपी। हमने अकाउंट्स में ईच एंड एवरीथिंग पुट कर दिया है, कुछ भी नहीं बचा। आप ऊपर से नीचे तक अगर देखोगे सब कुछ डाल दिया है। अब सारी चीजें सेल्स पे है, देखो ओपनिंग स्टॉक भी सेल्स पे, क्लोजिंग स्टॉक भी सेलिंग प्राइस पे, गुड्स सेंट भी सेलिंग प्राइस पे, तो हम प्रॉफिट नहीं निकाल पाएंगे। अब हमें इसके प्रॉफिट को यहां से खत्म करना है, जिसको हम बोलते हैं स्टॉक रिजर्व या लोडिंग। तो आपको अब अच्छे से पता है <clears throat> उसने 33% कॉस्ट पे बोला था 33, तो सेल्स पे कितना होगा 25। तो हमें ज्यादा मेहनत नहीं करना, हमें <clears throat> सिंपली ओपनिंग स्टॉक पे होगा तो बाय साइड में लिख देंगे बाय स्टॉक रिजर्व, किस पे, ओपनिंग स्टॉक पे। ओपनिंग स्टॉक कितना है हमारा सर, 8000। 8000 का सीधा 25% निकालोगे तो कितना हो जाएगा। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर कैसे निकाला 2000 रुपए, इसको भी दिखा देते हैं। सिंपल सा हमने फंडा देखा था कि भैया हम फॉर्मूला रख लो, sales is equal to cost plus में प्रॉफिट कह लो, और प्रॉफिट का नाम ही लोडिंग था। सेल्स आपको दे रखा था 8000 सेलिंग प्राइस था, कॉस्ट नहीं पता, प्रॉफिट किसके ऊपर है, इसी के ऊपर है, तो एक्स बाई थ्री हो जाएगा, क्योंकि thirty three one by three is equal to one by three होता है हमारा, अगर हम सॉल्व करें परसेंटेज के टर्म्स में। अब इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो क्या आ जाएगा, ये four x divided by three आठ हजार, अब 3 से मल्टीप्लाई कर दो चौबीस हजार is equal to four x, अब डिवाइड कर दो तो एक्स की वैल्यू क्या आ गया हमारा 6000, और एक्स क्या लेट किया था हमने, कॉस्ट। अगर कॉस्ट 6000 है और सेलिंग प्राइस 8000 है तो प्रॉफिट कितना होगा 2000, जो कि हमने यहाँ पे एक परसेंटेज थोड़ा सा रिमाइंड कर लिया, डायरेक्टली निकाल लिया, इतनी झंझट नहीं होगी। या दूसरा एक और तरीका है, <clears throat> देखो एक होता है सेल्स, <clears throat> एक होता है कॉस्ट, दो ही चीज होता है। या पहले हम कॉस्ट लेते हैं, पहले कॉस्ट होगा, फिर इसमें क्या ऐड होगा, प्रॉफिट, और फिर क्या बनेगा, सेल्स। सिंपल सा फंडा है। अगर आपको नीचे से ऊपर जाना होगा तो प्रॉफिट घटाना पड़ेगा, अगर ऊपर से नीचे आना होगा तो प्रॉफिट। अब हमें क्या दे रखा है, सेल्स 8000 और प्रॉफिट कितना दे रखा है, 33.33%। किसके ऊपर, इसके ऊपर, ठीक है। अब हमें क्या निकालना पड़ेगा, कॉस्ट, ठीक है, क्या निकालना है, दैट इज अगर कॉस्ट निकाल जाए तो बात बन जाए, तो नीचे से ऊपर जाने के लिए इसे घटाना होगा, तो आप लेट करना हमेशा 100 में से घटाना। तो हमारे पास है 8000, आप इसको 100 ही मानो, एक काम करो इसको 100 ही मानो, फिर हम उस पर अप्लाई करेंगे।
ठीक है, तो ये कितना हो गया हमारा sixty seven point, sixty six point six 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 seven आ जाएगा, ठीक है ना, घटाने के पास। तो हंड्रेड मानना है इसको। आपने क्या करना है यहाँ पे, दैट इज आपको लिखना है आठ हजार और ये इक्विवेलेंट है आठ हजार जो है, <clears throat> एक मिनट एक मिनट, नहीं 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 नहीं, मैंने गलत थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ले लिया। आपको जो नहीं दे रखा होगा ना उसको हंड्रेड मानना है, क्योंकि लेट किसको करोगे जो, तो दैट इज कॉस्ट नहीं पता तो हंड्रेड मान लिया। प्रॉफिट कितने परसेंट था तो सेल्स निकल जाएगा, सेल्स कितना आ जाएगा, और आपको सेल्स पता है और सेल्स का परसेंटेज पता चल गया तो डिवाइड कर दोगे, और चाहिए क्या आपको, सिर्फ प्रॉफिट का हिस्सा इनटू कर दोगे, दैट इज आपका पूरा परसेंटेज लेना तभी एक्यूरेट आएगा, और इनटू में तो ये आ जाएगा आपका दो हजार एग्जैक्ट। समझ में आया? एक ये है कि भैया ऐसे, अब दूसरा देखो एक और एग्जांपल लेते हैं बताना। चलो मैंने आपको सेल्स दे दिया, सेल्स नहीं दिया, कॉस्ट दे दिया दो हजार और जीपी दे दिया मैंने किस पे, ऑन सेल्स पे। कितने परसेंट मैंने दे दिया, सपोज वो वाला परसेंटेज नहीं दे रहे जो कि हर बार हमें मिलता था, थर्टी परसेंट दे दिया, ये तो नहीं है टेबल में। तो अब फिर से आप सबसे पहले क्या होता है, कॉस्ट होता है, इसमें क्या ऐड करते हैं प्रॉफिट, फिर क्या बनता है, अब जो नहीं दे रखा उसको सौ मानिए। क्या चीज नहीं दे रखा, सेल्स सौ माना, प्रॉफिट कितना है, तो कॉस्ट अगर हमें निकालना है कॉस्ट का परसेंटेज तो ये सत्तर परसेंट होगा। तो अब सत्तर परसेंट हमें कॉस्ट का रेशियो पता चल गया और कॉस्ट भी है, तो हम क्या करेंगे, दैट इज दो हजार डिवाइडेड बाय सत्तर और हमें चाहिए थर्टी इंटू में थर्टी, ये आ गया हमारा आठ सौ सत्तावन सीधा। इसी चीज को लेट करके भी प्रूफ करना चाहो तो कर सकते हो। दैट इज सेल्स आपका नहीं पता तो x is equal to दो हजार प्लस थर्टी परसेंट, तो x बाय थ्री हो जाएगा, नहीं थ्री तो नहीं होगा, x इंटू में थर्टी बाय हंड्रेड, यही होगा ना। इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो क्या आता है, वन जीरो से one zero three by ten आ गया, राइट, थ्री बाई टेन आ गया, इधर आ जाएगा तो x माइनस में three by ten x is equal to दो हजार। इसको सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा दस, seven x divided by ten is equal to, इसको बीस हजार कर दे, इसको हटा के, तो x is equal to बीस हजार डिवाइडेड बाय क्या आ गया सेवन, करके सॉल्व करके देखो डिवाइडेड बाय सेवन, ये आ गया हमारा अट्ठाईस सौ सत्तावन। अब अट्ठाईस सौ सत्तावन माइनस किसमें से करोगे, देखो अट्ठाईस सौ सत्तावन क्या आ गया सेल्स और दो हज़ार है, तो बीच का डिफरेंस प्रॉफिट आएगा, वही तो आ रहा है आठ सौ सत्तावन। तो मैं, मैं अगर ये मानूं ना, जो ये वाला प्रोसेस है ये भी मैं सिखा दूँगा हर क्वेश्चन पे, मैं एक तो आपका टेबल भी ऐड करके दिखा दूँगा और एक ये भी अप्लाई करके दिखा दूँगा, जिससे कि आपको पूरा क्लैरिटी मिल जाए। अभी हमें पता चल गया टेबल के अकॉर्डिंगली कि भैया सब पे पच्चीस परसेंट निकाल दो, झंझट खत्म। एक पे पच्चीस निकाल दिया, गुड सेंट पे भी निकाल दें, बाय स्टॉक रिजर्व कितने परसेंट, पच्चीस परसेंट, तो इसका पच्चीस परसेंट क्या होगा एटी एट थाउजेंड का बाईस हजार, नहीं गुड सेंट का निकाला है। अब इधर आ जाते हैं, किस पे निकलेगा, टू क्लोजिंग स्टॉक और एक रिटर्न पे, stock reserve closing stock. Closing stock था कितने का सर, सेवेंटी एट हंड्रेड, उन्नीस सौ पचास। टू स्टॉक रिजर्व किस पे, गुड्स रिटर्न पे, है ना। अब हमेशा जब भी रिटर्न होता है, मैंने आपको बोला कि भैया सामान एक सौ बीस का है ये ले, आपने बोला भैया जो आपने एक सौ सामान एक सौ बीस का भेजा खराब था, तो जब आप, आप वापसी करोगे तो कॉस्ट पे थोड़ी ना वापस करोगे, जितने का आपने रिटर्न किया है उतने का ही वापस करोगे आप, तो वो ऑटोमेटिकली कंसिडरेबल होगा कि दैट इज ये किस पे होगा हमेशा, आईपी पे, ठीक है। तो दो हज़ार पे पच्चीस परसेंट पाँच सौ, बस खत्म क्वेश्चन। ये आ गया सेवेंटी थाउजेंड और इधर जोड़ लेते हैं दस हजार, एक हजार, दो हजार, आठ हजार, ये इक्कीस हजार, सत्तर, दो हजार, दो हजार, बाईस हजार, उन्नीस सौ बीस, सत्तर सौ, पच्चीस, एक सौ पचास, पंद्रह सौ, एक बत्तीस सात तीन सौ सत्तर, एक बत्तीस तीन सौ सत्तर, टू बैलेंस, और सॉरी बैलेंस लिख रहा हूँ, सरप्लस, प्रॉफिट भी लिख सकते हो, माइनस इक्कीस हजार, minus eighty eight thousand, minus दो हजार, माइनस छप्पन सौ, माइनस उन्नीस सौ पचास, माइनस पाँच सौ, ये आ गया तेरह ती, तीन सौ बीस। चेक करिए, ये प्रॉफिट, ठीक है। तो आपके एग्जाम में जो चांसेस कॉस्ट प्राइस का तो मान के चलो ना के बराबर है, आएगा आईपी का ही, और किसका, या तो ये आएगा या स्टॉक debtor system वाला, समझ रहे हो बात। तो इसमें भी अगर देखा जाए कॉस्ट जिसने सीख लिया और एक फंडा सीख लिया कि लोडिंग है क्या चीज और क्यों निकालते हैं, तब तो कॉस्ट ले लो ये ले लो, फर्क कुछ नहीं पड़ना, बस चार काम एक्स्ट्रा करना पड़ेगा इसमें, ठीक है ना। तो ये था क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा, सिक्स। चलिए कोई डाउट इसमें? चलिए नोट कर लीजिए।